नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश शर्मा Chart Analysis चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो काफी स्पेशल है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं candlestick के बारे में। और बात करें तो आज है Part 5, और अगर आपने इससे पहले के पार्ट नहीं देखे हैं तो उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन पे है, उसको भी जाके देख सकते हैं। क्योंकि हमने बिगनर्स के लिए एक सीरीज लेकर आए हैं, हर सैटरडे को हम आपके लिए एक वीडियो लेकर आते हैं जिससे बिगनर्स को काफी बेनिफिट हो सके। तो आज Part 5 है और आज की वीडियो में बताने वाले हैं candlestick के बारे में। तो आज की वीडियो काफी स्पेशल है, शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो दोस्तों, जैसे कि अब बात करेंगे candlestick के बारे में, तो candlestick होती क्या है शुरू से लेकर आखिर तक आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो candlestick से रिलेटेड जो आपके डाउट है वो मैं आपके सामने आज क्लियर करने वाला हूं। बेसिकली हमने आज का टॉपिक candlestick ही क्यों लिया, क्या रीजन है उसका, उसके बारे में मैं कुछ बात करना चाहता हूं। वो बेसिकली ये है क्योंकि काफी ऐसे लोग हैं जब उनके पास चार्ट आता है, यानी कि जब वो Technical Analysis करते हैं, तो जब वो चार्ट ट्रेडिंग करते हैं तो चार्ट पे उनको दिखती है कैंडल्स, तो उन्हें समझने में काफी मुश्किल होती है कि भैया candlestick होती क्या है, किस तरीके से काम करती है। जब मैं मार्केट में बिगनर्स था और जब मैंने Technical Analysis सीखा तो मुझे भी काफी मुश्किल हुई कि ग्रीन कैंडल क्या होती है, ये रेड कैंडल क्या होती है, किस तरीके से काम करती है, इसको एनालाइज करके हम अपने कैसे प्रॉफिटेबल ट्रेड बना सकते हैं, वो सारी चीजें मैं आज की वीडियो में बताने वाला हूं। तो आज है Part 5 और आज की वीडियो में बताएंगे व्हाट इज candlestick pattern. तो यहां से अगर आप देखेंगे तो मैं candlestick के बारे में बताना चाहता हूं। तो यहां पे आपको दो कैंडल दिख रही है, एक बेरिश कैंडल है और दूसरी कैंडल देख रहे हैं दोस्तों वो है बुलिश कैंडल। पहले हम बात करेंगे बेरिश कैंडल के बारे में, बेरिश कैंडल होती क्या है। अगर हम किसी से पूछे कि भाई बेरिश कैंडल क्या होती है तो काफी लोग बोलते हैं कि बेरिश कैंडल रेड कैंडल होती है। हालांकि दोस्तों हम इसका कलर रेड की जगह हम पिंक भी कर सकते हैं या फिर ब्लैक भी कर सकते हैं। और अगर हम बुलिश कैंडल की बात करें तो काफी लोग बोलते हैं बुलिश कैंडल वो होती है जो ग्रीन कैंडल होती है, बट कहना चाहूंगा इसका कलर भी हम चेंज कर सकते हैं। हमें candlestick को समझना पड़ेगा, इसके पीछे की डेफिनेशन को समझना पड़ेगा, फॉर्मेशन को समझना पड़ेगा, ये बेरिश कैंडल बेरिश होती क्यों है उसको समझना पड़ेगा। तो यहां से दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं कि बेसिकली हम जब candlestick को पढ़ते हैं तो ये पार्ट होता है जो ओपन और क्लोजिंग का होता है। जैसे आप देख रहे हैं ये क्लोजिंग है, ये ओपनिंग है। तो ओपनिंग और क्लोजिंग के पार्ट को हम बोलते हैं बॉडी। क्या बोला जाता है इसे? बॉडी। देखिए दोस्तों, जो मैं आपको बताऊंगा वो आपको नोट भी करना है, तो एक पेन और एक नोटबुक रख लीजिए जिसको आप लगातार नोट भी करते रहे, जिससे आपको बाद में समझने में काफी आसानी होगी। क्योंकि जब हमारे नोट्स हमारे खुद के हाथों से लिखे हुए होते हैं तो उसे हम बाद में भी काफी अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। तो ये हो गई बॉडी। और ये जो देख रहे हैं दोस्तों, जो हाई है और ये जो लो में ये जो बना है, इसको बोलते हैं विक। इसको विक भी बोलते हैं, इसको टेल भी बोलते हैं, इसको शैडो भी बोलते हैं। तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। अब दोस्तों हम बात करेंगे कि ओपनिंग क्लोजिंग किस तरीके से समझी जाती है। तो एग्जांपल के तौर पे कोई एक स्टॉक है, वो ओपन हुआ है दो सौ तीस रुपए पे, राइट। उसके बाद उसका जो हाई बना वो हाई बना कितना, दो सौ पैंतीस रुपए पे। लो बना इसका मान के चलेंगे जी दो सौ पच्चीस रुपए का इसने लो बना दिया। और उसके बाद जो क्लोजिंग हुई है वो हुई है दो सौ अट्ठाईस रुपए पे। तो ये क्या हो गया, क्लोजिंग हो गया, ये लो हो गया, ये ओपनिंग प्राइस हो गया और ये हो गया हाई, राइट। हम जब प्राइस एनालिसिस करते हैं तो हम यही चीजें देखते हैं क्या हाई बना, क्या लो बना, क्या ओपनिंग प्राइस है, क्या क्लोजिंग प्राइस है, बट उसको प्राइस को कन्वर्ट कर दिया है candlestick में। तो जब भी जो क्लोजिंग होती है, क्लोजिंग मैटर करती है, हमेशा candlestick में क्लोजिंग मैटर करती है। जब क्लोजिंग ओपनिंग से लोअर होती है तब वो होती है बेरिश कैंडल। दूसरे केस में अगर आप देखेंगे तो ये एक बुलिश कैंडल है। बुलिश कैंडल बुलिश क्यों होती है, रीजन उसका ये है। अब मान लो किसी स्टॉक की ओपनिंग हुई है दो सौ तीस रुपए पे, राइट, और वो क्लोजिंग होगी उसकी दो सौ पैंतीस रुपए पे, राइट। तो क्या हुआ, क्लोजिंग ओपनिंग से हायर हुई है। क्या हुई है, क्लोजिंग ओपनिंग से हायर हुई है। तो इस कैंडल को हम बोलते हैं बुलिश कैंडल, राइट, जैसे कि आप यहां पे देख पा रहे हैं। तो अब आपको समझ में आया कि बेरिश कैंडल बुलिश कैंडल क्या होती है। बेरिश कैंडल वो होती है जिसकी क्लोजिंग ओपनिंग से लोअर होती है और बुलिश कैंडल वो होती है जिसकी क्लोजिंग ओपनिंग से हायर होती है। तो इसको समझ के आप candlestick को बहुत अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। अब ऐसा नहीं है कि भाई अगर आपसे आप कोई पूछेगा बुलिश कैंडल क्या होती है तो आप सीधा बोल देंगे जी ग्रीन कैंडल, वो बिल्कुल गलत होगा। आपको पता होना चाहिए जी क्लोजिंग ओपनिंग से हायर है तो ये कैंडल बुलिश है, अगर क्लोजिंग ओपनिंग से लोअर है तो ये कैंडल बेरिश है। आशा करूंगा कि आप इस डेफिनेशन को अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। अब हम आगे चलते हैं। अब देखेंगे एट इंपॉर्टेंट candlestick पैटर्न। अब मैं आठ आपको candlestick पैटर्न बताने वाला हूं जिसको समझ के आप ट्रेड कर सकते हैं। तो जिसमें हम पहले candlestick पैटर्न जो ले रहे हैं वो है हैमर। हैमर बहुत जरूरी है दोस्तों। हैमर क्या होता है? हैमर का मतलब होता है हथौड़ा। हथौड़ा होता है ना जो आप देखते हैं घर में हथौड़ा होता है, तो वो भी इसी तरीके से होता है। अगर आप देखेंगे तो ऊपर एक इस तरीके से आप उसका एक आयरन पार्ट होता है, नीचे क्या होता है उसकी एक वुडन, अगर आप देखेंगे तो स्टिक मान के चल सकते हैं। तो उसी तरीके से ये क्या हो गया, ये कैंडल भी कुछ इस तरीके से ही बनती है, हथौड़ी की शेप ले लेती है। अब इस हथौड़े के पीछे की साइकोलॉजी होती है जो मैं आपको यहाँ पे नहीं बताने वाला हूँ क्योंकि वीडियो फिर बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, क्योंकि इसकी साइकोलॉजी बताने में ही एक दो घंटे लग जाते हैं, तो वो हमारे ऑनलाइन कोर्स का पार्ट है। तो क्या होता है, ये डाउन ट्रेंड में बनता है और ये डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। तो हथौड़ा जो होता है, यानी कि अब इसे हैमर जो बोलते हैं, इसके पीछे की साइकोलॉजी होती है जो कि डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। तो काफी इंपॉर्टेंट पैटर्न है ये। दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट पैटर्न होता है वो है इन्वर्टेड हैमर। इन्वर्टेड हैमर बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको कहना चाहूंगा इन्वर्टेड हैमर भी डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में पूरी तरीके से क्या करता है, कन्वर्ट करता है। तीसरा जो है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको बोलते हैं मॉर्निंग स्टार। मॉर्निंग स्टार क्या होता है, मॉर्निंग स्टार के बारे में बताऊंगा कि ये भी बॉटम पे बनता है और ये बेसिकली क्या है, इसके अंदर भी एक साइकोलॉजी होती है, ये कंसोलिडेट करके जो बायर्स की पोजीशन कटवा के यहाँ पे ऑपरेटर अपनी पोजीशन बाय करता है। तो इस पैटर्न के हिसाब से भी आप अच्छा प्रॉफिट कर सकते हैं। इसके बाद जो आता है वो है बुलिश एंगल्फिंग। बुलिश एंगल्फिंग भी काफी इंपॉर्टेंट है। बुलिश एंगल्फिंग भी क्या करता है, बेरिश कैंडल को पूरी तरीके से एंगल्फ करता है, जिसकी वजह से मार्केट जो है वो डाउन ट्रेंड से अप ट्रेंड में कन्वर्ट होती है। तो ये जो चार candlestick पैटर्न बताए हैं ये बेसिकली बॉटम पे बनते हैं, जो कि डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करते हैं। इसके बाद अगर आप हैंगिंग मैन पढ़ेंगे तो ये भी क्या होता है, इसके बिल्कुल रिवर्स होता है, अपोजिट होता है, और ये अप ट्रेंड को डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। तो जो आप हैमर यहां बॉटम पे देख रहे हैं, यही हैमर आपको टॉप पे मिल जाएगा। दूसरा इन्वर्टेड हैमर की जगह आपको यहां पे मिल जाएगा शूटिंग स्टार। शूटिंग स्टार भी क्या होता है, अप ट्रेंड को डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। साथ साथ इवनिंग स्टार और इसके साथ साथ बेरिश एंगल्फिंग। ये ऐसे candlestick पैटर्न है जो कि अगर आप इनको ढंग से समझ गए तो आप दोस्तों काफी पैसा मार्केट से कमा सकते हैं। तो इनको समझना काफी आसान है, बट एक सिंपल सी मतलब एक लॉजिक होते हैं इसके पीछे के, वो आपको समझने पड़ते हैं और इनके कुछ बैक टेस्टिंग और प्रैक्टिस करनी पड़ती है, जिससे आप अच्छा Technical Analysis समझ सकते हैं। और प्राइस को अगर समझना है, प्राइस को फील करना है, तो कहीं ना कहीं आपको candlestick को समझना पड़ेगा। और candlestick अगर आपको आ गई तो price action की जो लोग बात करते हैं उसको भी आप अच्छी तरीके से समझ पाएंगे। इसके बाद अगर मैं candlestick की बात करूं तो पहला candlestick पैटर्न हैमर मैं लेता हूं। हैमर मैं क्यों ले रहा हूं, क्या रीजन है उसका, क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट पैटर्न है जिसकी हम बात कर रहे थे, जो कि डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। तो यहां पे मैं उसकी condition required for hammer candlestick pattern, मैं कुछ कंडीशंस इसकी बताना चाहता हूं। तो पहली कंडीशन की बात करूंगा तो वो है स्टॉक डाउन ट्रेंड में होना चाहिए। स्टॉक डाउन ट्रेंड में होना चाहिए। देखेंगे ये जो स्टॉक है, अगर मान लो कि स्टॉक की कीमत 250 है तो 50 से अगर आप देखेंगे 200 रुपए पे पैटर्न बना, तो आप देखेंगे कि ये स्टॉक डाउन ट्रेंड में आया और उसके बाद हैमर बना। दूसरा, नो अपर विक और वेरी स्मॉल अपर विक, कि इसके ऊपर विक नहीं होनी चाहिए ज्यादा बड़ी। अब हथौड़ा देखेंगे तो हथौड़े के ऊपर कोई ज्यादा बड़ी विक तो नहीं होती ना, अगर आप देखेंगे आपके घर में जो है तो वैसे ही इसमें भी होता है। हैमर कैंडल ग्रीन रेड हो सकती है। देखो तो कई लोग बोलते हैं जो हैमर जो होती है वो बुलिश होनी चाहिए, ग्रीन होनी चाहिए, ऐसा जरूरी नहीं है, ये रेड भी हो सकती है, इसके अंदर भी सेम साइकोलॉजी काम करती है। हैमर candlestick के बाद नेक्स्ट कैंडल बुलिश होनी चाहिए। और कहना चाहूंगा कि जो हैमर candlestick होती है उसके बाद की जो कैंडल होती है वो बुलिश बहुत ज्यादा कंपलसरी है, इसके पीछे की अपनी एक साइकोलॉजी होती है। तो ये चार पॉइंट है, इसको आप नोट कर सकते हैं। और इन फोर पॉइंट्स को अगर आप नोट करते हैं तो अगर आपको आपके चार्ट पे कभी भी हैमर दिखाई देता है तो उसके बेस्ड पे आप ट्रेड बना के मुनाफा अपना कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करेंगे तो hammer versus hanging man, hammer और हैंगिंग मैन में क्या फर्क है कहना चाहूंगा, बस फर्क इतना है कि ये डाउन ट्रेंड में बनता है और जो हैंगिंग मैन है वो अप ट्रेंड में बनता है। वो ये रिवर्सल पैटर्न है, डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करेगा ये, और ये अप ट्रेंड को डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट करेगा, और ज्यादा इनमें फर्क नहीं होता है। अब हम बात करेंगे हैंगिंग मैन के बारे में कि हैंगिंग मैन candlestick पैटर्न होता क्या है, उसकी कंडीशंस क्या है, उसके बारे में बात करेंगे। तो पहला है कि स्टॉक अप ट्रेंड में होना चाहिए।
अप ट्रेंड में ही बनता है, क्योंकि ये अप ट्रेंड को डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। दूसरा, नो अपर विक और वेरी स्मॉल अपर विक, यानी कि ऊपर ज्यादा बड़ी विक नहीं होनी चाहिए, तो फिर कैंडल्स की जो फॉर्मेशन है वो ही चेंज हो जाती है। हैंगिंग मैन कैंडल ग्रीन और रेड हो सकती है। अगर हम बात करें तो हैंगिंग मैन candlestick वो चाहे ग्रीन भी हो चाहे रेड भी हो, दोनों काम करेगी। साथ साथ हैंगिंग मैन candlestick बनने के बाद नेक्स्ट कैंडल बेरिश होनी चाहिए, जो कि काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आप देखेंगे तो हैंगिंग मैन के बाद नेक्स्ट कैंडल जो है वो बेरिश है। अगर मैं आपसे पूछूं बेरिश कैंडल क्या होती है, तो अब आप ये मत बोलना कि रेड होती है, अब आप बोलना कि इसकी जो क्लोजिंग है वो ओपनिंग से क्या है, लोअर है, तो ये कैंडल क्या है, बेरिश है। इस तरीके से आप candlestick को काफी अच्छी तरीके से समझ पाएंगे और उसको फील कर पाएंगे। अब नेक्स्ट पॉइंट है hammer and hanging man. Hammer और हैंगिंग मैन में क्या फर्क है? देखिए, हैंगिंग मैन की अगर बात करें तो ये सेल सिग्नल होता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये क्या है, बेसिकली एक सेल सिग्नल है। और अगर हम हैमर की बात करें तो हैमर क्या है, वो एक बाय सिग्नल है। बट बाय सिग्नल्स के बाद भी आपको कुछ चीजें देखनी है कि भैया इसके बाद की कैंडल्स क्या होनी चाहिए, साथ साथ इसका डाउन ट्रेंड यानी कि इसका जो लो है वो अनब्रेकेबल होना चाहिए। इसके बाद के भी काफी सारे लॉजिक्स है जिसको ध्यान में रख के आप मुनाफा अपना कर सकते हैं। और इसके बाद अगर आप देखेंगे तो हैंगिंग मैन के बाद नेक्स्ट कैंडल क्या होनी चाहिए, बेरिश होनी चाहिए, और उसका लो ब्रेक होने पर आप अपनी पोजीशन सेल कर सकते हैं। तो कंफर्मेशन काफी ज्यादा जरूरी है। इसके बाद हम बात करेंगे इन्वर्टेड हैमर के बारे में। तो इन्वर्टेड हैमर और हैमर की बात करेंगे तो इन्वर्टेड हैमर भी क्या करता है, डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। अगर आप देखेंगे तो ये डाउन ट्रेंड है जिसको अप ट्रेंड में कन्वर्ट कर रहा, और हैमर भी यही काम करता है, वो डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। बट अगर हम बात करें ये दोनों कैंडल जो हैं इन्वर्टेड हैमर और हैमर में क्या फर्क है, सिर्फ और सिर्फ एक फर्क है दोस्तों, वो है साइकोलॉजी का। क्योंकि मार्केट में ना जो काम करता है वो साइकोलॉजी काम करती है, price action काम करता है, डिमांड सप्लाई काम करता है। हैमर बनने की साइकोलॉजी जिसके बारे में बात कर रहा था वो ये है। बेसिकली मैं आपको शॉर्ट में बताता हूं, ये पैनिक क्रिएट करके जो बायर से पोजीशन सेल में कन्वर्ट कराता है, और जो हैंगिंग मैन है ये लगवाने वाली पोजीशन में होता है, जब लोगों को लगता है कि मार्केट तो पक्का नीचे जाएगी, जब लगने वाली सिचुएशन होती है ना, वो यहां पे ये क्रिएट करता है। क्योंकि देखो दोस्तों, जो लगने लगा वो कभी मार्केट में होता नहीं है, तो जो लगता है ना वो प्राइस आपसे लगवाता है, और जब प्राइस की स्टडी करनी पड़ती है तो कहीं ना कहीं आपको candlestick पैटर्न सीखना पड़ता है। तो कई बार प्राइस कुछ और कह रहा होता है और candlestick कुछ और कह रहा होता है, और candlestick analysis से आप अपने प्रॉफिटेबल ट्रेड रेगुलर बेसिस पे जनरेट कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे तो यहाँ पे इन्वर्टेड हैमर है सेम। अगर बात करें कंडीशंस क्या है इसकी, तो कंडीशन ये है कि स्टॉक डाउन ट्रेंड में होना चाहिए, इसकी जो अपर विक होती है वो लॉन्ग होनी चाहिए, और जो बॉडी है उसके नीचे विक ज्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए। जो कैंडल है वो बुलिश या फिर बेरिश हो सकती है, और नेक्स्ट कैंडल क्या होगी उसमें बुलिश कैंडल होगी। जो हैमर में था वैसे ही आपको इन्वर्टेड हैमर में भी देखने को मिल जाएगा। साथ साथ अगर बात करेंगे तो शूटिंग स्टार candlestick पैटर्न मेरी काफी फेवरेट है। जब मुझे लगता है मार्केट गिरने वाली है तो ऐसी candlestick आपको ज्यादातर देखने को मिलती है। तो शूटिंग स्टार बेसिकली क्या है, बेरिश सिग्नल होता है और इस तरीके की कैंडल अगर आपको देखने को मिल जाए आपके चार्ट के टॉप पे तो भैया अगर आप बेच के चलेंगे तो काफी मुनाफा कर सकते हैं। वहीं पे अगर आप देखेंगे तो इन्वर्टेड हैमर में और शूटिंग स्टार में क्या फर्क है, ये बेसिकली सेल सिग्नल है और ये क्या है, ये बाय सिग्नल है। बुलिश सिग्नल कह सकते हैं इसे, इसे आप बेरिश सिग्नल कह सकते हैं। तो इसको अगर आप एनालाइज करेंगे, चार्ट पे बैक टेस्टिंग करेंगे तो पैसा अपना अच्छा खासा बना सकते हैं। सेम शूटिंग स्टार के भी कुछ कंफर्मेशंस होती हैं, कंडीशंस होती है। इसकी अगर आप बात करेंगे तो ऊपर इसकी विक होती है, नीचे बॉडी होती है, साथ साथ ये बुलिश या बेरिश हो सकता है और नेक्स्ट कैंडल का जो साइज है वो मैटर नहीं करता, बट नेक्स्ट कैंडल क्या होती है वो बेरिश होनी चाहिए। ये इसकी कंडीशंस है जिसको आप नोट कर सकते हैं। अब इसके बाद अगर आपको बताना चाहूंगा तो मॉर्निंग स्टार पैटर्न है, बहुत शॉर्ट में आपको बताता हूं। ये बेसिकली डोजी कैंडल है। डोजी कैंडल बेसिकली क्या होता है कि इसमें ना अपर विक ज्यादा होती है ना लोअर विक ज्यादा होती है, इसकी बॉडी बहुत ज्यादा छोटी होती है। तो इसकी भी एक अलग कंडीशंस होती हैं कि जैसे आप देखेंगे तो स्टॉक डाउन ट्रेंड में होना चाहिए, candlestick साइज छोटा हो सकता है, वो बड़ा नहीं होगा, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो ये जो कैंडल है अगर आप इसकी बॉडी देखेंगे तो काफी छोटी बॉडी है। कैंडल ग्रीन या रेड हो सकती है और मॉर्निंग स्टार के बाद नेक्स्ट कैंडल बुलिश होनी चाहिए। जी हाँ, इस कैंडल के बाद नेक्स्ट कैंडल बुलिश होती है तो उसके बाद आप थर्ड कैंडल पे अपनी बाय पोजीशन बना सकते हैं। इसके बाद की अगर मैं बात करूं तो इवनिंग स्टार पैटर्न है सेम, जैसे मॉर्निंग स्टार डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करता है, वैसे ही इवनिंग स्टार अप ट्रेंड को डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। वैसे ही अगर आप मॉर्निंग स्टार देखेंगे तो ये एक बाय सिग्नल है और इवनिंग स्टार एक सेल सिग्नल है। जब भी आपको चार्ट पे इवनिंग स्टार या मॉर्निंग स्टार या फिर आप इसे डोजी कैंडल भी बोल सकते हैं, वो ज्यादातर अगर आपको देखने को मिली तो इसके बेस पे भी आप अपने ट्रेड्स बना सकते हैं। और यकीन मानिए दोस्तों, इसकी एक्यूरेसी काफी ज्यादा मार्केट में अच्छी आती है। साथ साथ इवनिंग स्टार candlestick की कंडीशन सेम वैसी ही है जैसे मॉर्निंग स्टार में है कि candlestick साइज मैटर नहीं करता, नेक्स्ट कैंडल बेरिश होनी चाहिए, उसके बाद आप अपनी पोजीशन शॉर्ट में बना सकते हैं। साथ साथ अब नेक्स्ट कैंडल की बात करें तो ये है बुलिश एंगल्फिंग कैंडल, मेरी काफी फेवरेट है। बुलिश एंगल्फिंग कैंडल के पीछे की साइकोलॉजी क्या होती है अगर आप बात करें तो ये बेरिश कैंडल है और ये क्या है बुलिश कैंडल, और बुलिश कैंडल की बॉडी ने बेरिश कैंडल की बॉडी को पूरा कवर किया हुआ है। अब बॉडी क्या है, जो मैंने आपको पहले बताया था, ओपनिंग और क्लोजिंग से बनती है, तो इसकी ओपनिंग क्लोजिंग को नेक्स्ट कैंडल की ओपनिंग क्लोजिंग ने पूरा कवर कर रखा है, समाया हुआ है। तो एक बॉडी ने दूसरी बॉडी को अपने आप में समा लिया, तो इसको बोलते हैं bullish engulfing candle. Third candle bullish होगी तो उसके बाद आप अपनी पोजीशन बाय में बना सकते हैं। अगर यहाँ पे बात करेंगे तो बेरिश कैंडल में क्या होता है कि ये देख रहे हैं बुलिश कैंडल है और साथ में एक बेरिश कैंडल है। अब यहाँ पे थोड़ा उल्टा है, क्यों? क्योंकि बेरिश कैंडल ने बुलिश कैंडल की बॉडी को पूरा कवर कर लिया है। इसके पीछे भी एक साइकोलॉजी होती है और थर्ड कैंडल क्या है, बेरिश है। और ये कंफर्मेशन के बाद आप मार्केट में ट्रेड्स अपने बना सकते हैं। बट एक चीज का ध्यान रखिएगा, जो बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न है वो चार्ट के बॉटम पे मिलेगा आपको और ये चार्ट के टॉप पे मिलेगा।
अगर आप अपनी एक्यूरेसी बढ़ाना चाहते हैं तो कुछ चीजें हैं जो मैं आपको आज की वीडियो में बताना चाहता हूं। वो ये है कि जब भी आप मार्केट में काम करते हैं तो मार्केट की मूवमेंट कुछ इस तरीके की होती है, राइट। ये इस तरीके की मूवमेंट होती है। हालांकि जो candlestick मैंने पैटर्न बताए हैं इसके अलावा भी बहुत सारे candlestick पैटर्न होते हैं, जैसे bullish harami, bearish harami, tweezer top, tweezer bottom, piercing pattern, dark cloud cover, इसके अलावा भी काफी candlestick पैटर्न होते हैं। बट ये क्या होता है, जब हम स्विंग ट्रेड करते हैं तो Technical Analysis स्विंग trading में आपकी हेल्प करता है। तो टॉप पे आपने सेल करा, यहां पे आपने बाय करा, टॉप पे सेल करके बॉटम पे आपने बाय करा, ये किस तरीके से करते हैं जब आप candlestick की हेल्प लेते हैं। तो जो बड़े ट्रेडर्स हैं जो Technical Analysis करते हैं वो candlestick की हेल्प से अच्छे स्विंग ट्रेड अपने बना पाते हैं। तो इसलिए कहता हूं कि candlestick को काफी अच्छी तरीके से सीखो, और अगर आपको candlestick अच्छी तरीके से आ गई तो price action की नॉलेज आपको बहुत अच्छी तरीके से हो जाएगी। साथ साथ अगर हम देखेंगे तो कुछ चीजें हैं जिनका आपको ध्यान रखना पड़ेगा, उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। वो है पहले तो मार्केट ट्रेंड को समझिए, सपोर्ट और रेजिस्टेंस को समझिए, ओपन इंटरेस्ट एंड वॉल्यूम को समझिए, ओपन इंटरेस्ट जितनी पोजीशन मार्केट में फंसी हुई है, साथ साथ डिमांड एंड सप्लाई जोन को भी समझना पड़ेगा। अगर आप डिमांड और सप्लाई को अच्छी तरीके से समझना चाहते हैं और चाहते हैं कि मैं इस टॉपिक के ऊपर एक वीडियो बनाऊं तो नीचे कमेंट बॉक्स पे कमेंट जरूर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो फिर मेरी डिमांड और सप्लाई के ऊपर ही आएगी। अब यहाँ पे दोस्तों मार्केट ट्रेंड क्या है, मार्केट ट्रेंड को समझिए, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस काफी इंपॉर्टेंट है, साथ साथ ओपन इंटरेस्ट एंड वॉल्यूम इसकी भी अलग एक एनालिसिस होती है, साथ साथ डिमांड एंड सप्लाई जोन इसको भी काफी हद तक आपको समझना पड़ता है। अब यहाँ पे दोस्तों ये जो चीजें जो मैंने आज की वीडियो में बताई, जो candlestick पैटर्न के बारे में बताया, साथ साथ जो आपको कंडीशंस बताई हैं उसको आपको दोस्तों समझना पड़ेगा। और उसको समझने के लिए अगर आप डिटेल में समझना चाहते हैं तो हमारा एक कोर्स है Technical Analysis का, वो आप कर सकते हैं, उसमें हमने काफ़ी डिटेल में समझाया हुआ है। और दोस्तों यकीन मानिए कि जो candlestick पैटर्न है मार्केट में इतना अच्छा काम करते हैं कि मार्केट के टॉप को और बॉटम को आप बहुत अच्छी तरीके से पकड़ पाएंगे। तो आज की वीडियो में दोस्तों हमने candlestick के बारे में सारी इंफॉर्मेशन दी है। आशा करूंगा वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम हर सैटरडे आपके लिए एक एजुकेशनल वीडियो लाते रहते हैं। तो आपसे मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि वीडियो के नीचे कमेंट और लाइक जरूर करिए और शेयर जरूर करिएगा। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, धन्यवाद।